कोई किसी को कोई धर्म परिवर्ट नहीं करवाता है और किसी को कोई जवर्दस्ति कोई कुछ नहीं बनाती महिला के बेट में आप लात मार के उसकी बेजती कर रहे हो तो ये ये कौन सा धर्म सिखाता है तो हम किसी को हिंदू नहीं देखते हैं, किसी को मुसल्मान नहीं देखते हैं, किसी को किसी धर्म से नहीं जोडते हैं, अगर आप सही अच्छे हिंदू हो, तो आपको अपने धर्म की भी श्रदा है, उतनी श्रदा आप दूसरे धर्म को भी दिखाते हो, जिनों ने जो नार मैं क्या बज़े है आप मुस्लमों के बाद क्रिश्चिन भी जिवावा सड़कों पर उतरा हुआ है मैं आप से आज बताना चाहरी हूँ कि पहले मुसलमान और फिर क्रिश्चिन मैं इसको एक मुद्दा नहीं बनाना चाहती हूँ लेकिन सच्चाई कहां पर क्या हो रहा है आप मुझसे ज़्यादा वाकिफ है स्टेटिस्टिक्स आप देख लीजिए केसस आप देख लीजिए किन के उपर आज अत्याचार हो रहा है किन को शिकार बनाया जा रहा है धरम के नाम पर और किन को सताया जा रहा है चाहे वो यहां देली राइट्स को ले लीजिए, चाहे आप खंदमाल को ले लीजिए 12 साल पहले, चाहे आप 36 गड में जो हुआ है धरम, जबरन धरम परिवर्तन हो रहा है, कौन किसका धरम परिवर्तन कर रहा है, कोई किसी को कोई धरम परिवर्तन नहीं करवाता है, और किस करेंगे तो उसमें कोई भी सचाहि नहीं है यहां पर हम सरकार के उपर नहीं हम आज इसी फंक्शन के बाद में प्रोटेस्ट के बाद में हम लोग मेमरांडम देना है हम लोग प्राइम मिनिस्टर और साथ ही में प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया सारी कमिश्ञेंस में कि जो क् सरांश में बता दू 75 साल की महिला को उसके कपड़े निकालके उसको नंगा गुमाया गया धरम के नाम पर तुम क्रिस्चन धरम छोड़ दो यहां पे धरम और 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 औरत की इज़त उचाल रहे हो यहां पर कौन है धरम का ठेकेदार कौन इस और गर्वति महिला के बेट म आप लात मार के उसकी बेजती कर रहे हो तो यह कौन सा धरम सिखाता है और क्या वो धरम परिवर्तन नहीं है यहां का खंदा माल लोगों को कैंपों में जो लोग थे उनको घरवापसी करवाया गया था क्या वो धरम परिवर्तन है क्रिस्चन कोई किसी का धरम परिवर्तन अगर धरम परिवर्तन करवाते हैं तो आज जो सारे Minister पैठे हैं उनके बच्चे कॉंवेंट स्कूल में पड़े हुए हैं मेडिसन के लिए क्रिस्टिन होस्पिटल्स में गए हुए हैं तो वो क्यों धर्म परिवर्थत नहीं कियों हैं जब आदिवसी बढ़ता है आदिवसी या दलित बच्चे को कहीं कुछ शिक्षा मिलती है विकास की और भागती है तो वे धर्म परिवर्थतन उनका इसायों के उपर ये लालचन लगाए जाती है कि वे उनका धर्म परिवर्थतन कर रहे क्योंकि गरीब बहुत बहुत सौफ टागेट है और उनकी जमीने जो असली मुद्दा है वह है शायद कुछ और कि उनको वहां से डर के डरा के उनको वहां से बगा दिया जाए ताकि उनकी जमीन जो बाहर से लोग ये कुछ लोग करवा रहे हैं उस देश की हमारे भारत की गाउं की खंडता को भंग करने के लिए हमारे सविधान को तोड़ने का ये जो काम हो रहा है ये बहुत ही गलत काम है और भारत को जोडने वाला नहीं भारत के विकास का काम नहीं भारत को अगर आप अगर प्रनोबन का बात करते हैं तो अगर आदिवसी का बच्चा पढ़ रहा है और वो पढ़के दस्वी और बार्वी पास करके वो आगे आगे है अगर वो कुछ सपना देखता है तो उसमें क्या गुना है उसमें क्या गुना है अगर किसी को इंसान बना दिया जाए उसकी जिंदगी सुधार दी जाए लेकिन धरम लेना या देने का कोई ठेकेदारी हमने नहीं लेके लड़ाइं अगर आपको दिष्चा दिखा दी जाए पड़ाई से आप देश बदल देंगे अपना परिवार बदल देंगे और समाज बदल देंगे तो लड़ाई हमारी शायद यहां असामानता की है धरम की नहीं है हमें अन्याय के खिलाफ लड़ना है गरीबों को जो धार्मिक मुद्धे है इसको बहस तेज दिये हैं और हिंदू राष्ट बनाने की मांग हो रहे हैं मैं इस चीज में विश्वास नहीं करती हूं जै मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं क्योंकि मैं सुप्रीम कोड की अडवोकेट हूं तो हम किसी को हिंदू नहीं देखते हैं किसी को मुसल्मान नहीं देखते हैं किसी को किसी धर्म से नहीं जोडते हैं क्योंकि हमारा धर्म इंसानियत का धर्म के न्याय का धर्म है तो मैं सोचती हूँ ये देश कभी भी हिंदू धर्म नहीं बनेगा और ना बन सकता है हाँ आप कुछ लोगों को उच्छाल सकते हो उनके दिलों में गलत भावनाई डाल सकते हो उनको दूसरों के प्रती दूसरे धर्मों के प्रती जब आप नफरत फिलाते हो ही ऑगे अगर आप सही अच्छे हिंदू हो तो आपको अपने धर्म की हिर भी शरद्धा है राजनीती बताश पाएगी क्या बदलेगा मैं मैं नहीं चाहती हूँ और मुझे नहीं लगता है कि ये भारत जो गुलदस्ता है, मेरी यहां पर 21 तरीक को हमने प्रोटेस्ट करी थी महिलाओं के साथ, जिसमें आक्टिविस्ट, अड्वोकेट सारे पूरे उन महिलाओं के खिलाफ खड़े थे, छिनके साथ गलत काम हुआ, धरम परिवर्तन को ले और हमारा धरम महिलाएं तो महिलाएं हैं, मानव अधिकार तो मानव अधिकार है, भारत को कभी भी हम हिंदू धरम में नहीं देखेंगी, ना होगा, क्योंकि भारत का जो सविधान हमें मिला हुआ है, खंड, we are a country with religions, with caste, color, creed, और वे mandate जो है, सविधान मुझे freedom देता है, म what is my mandate and that will stand and right to freedom of religion, वो हर एक व्यक्ती का mandate है, वो कोई उसको छीन नहीं सकता है, कोई उसको जपत नहीं कर सकता है, हाँ, उसको हम गलत तरीके से लोगों को गुम्राज जरूर कर सकते हैं, आपने political mileage के लिए, थोड़े समय के लिए मुझे फाइदा मिल जाए लोगों को लड आदिवासियों के उपर प्रहार करेंगे, दलितों के उपर प्रहार करेंगे, उनकी सुविधाओं को चीनेंगे, शिक्षा को चीनेंगे, उनकी सुविधाएं जो मैंडेटरी हैं उन्हें देने की, उनको चीन रहे, जो बाबामेटकर ने हमें दी हैं, बड़े सोच समझ के हमारा सविधान उन्होंने विश्व के सविधानों को पढ़के उन्होंने ये सविधान हमें दिया है सबसे बेस सविधान, second best constitution in the world we have अगर उन्होंने वो सविधान हमें दिया है तो उसको हमें maintain करना है तो right to freedom जब उसका यहां पर brush कर रहे हैं उसको तोड मरोड कर रहे हैं तो हम सविधान को तोड मरोड रही है जब हम लोगों की आवास को five pillars, judiciary को जब हम suppress कर रहे हैं, media को suppress कर रहे हैं we are breaking the constitution, that's what I say we are playing with the constitution, our mandate which is given to us as republic of India we are the people of India, हमें भारत की हमने अपने आपको अपना सविधान दिया है तो हमें उस सविधान को जोड़े रखना है, मजबूत करना है और उस पे चलने का ही हमारा विकास का रास्ता है, भाइचारे का कावा साब में बहुत अच्छा सविधा, लेकिन आइंकर है, रिपोर्टर है, सुधीर चौनर की हूँ और बहुत सारे लोग है, जो कहते हैं कि यह समयां copy-paste करते है जिन्हों ने कहा है, यह copy-paste है, तो वो यह भी बता दें, कि कहां से copy-paste है, वो scholarly बंदा यह भी बता दें, किसका scholar, अगर उन्होंने कहीं, if they have studied slavery, we have already abolished slavery, है न, तो हमारे यहां पर trafficking, human trafficking, कि आप बात करते हो, women empowerment की बात करते हो, child right की बात करते हो, तो यह सारे rights हमें constitution से मिल रहे है, freedom of religion, right to life, हम सब को right to life है, कि मुझे जिन्दा रहना है, और जिन्दा रहने के लिए हमें सारी सुविधाय मिलनी है, okay? So that's why for me, it's best constitution and we will continue to safeguard. कि जनम भूमी में इसाई भी है, मुसल्मान भी है, सीख भी है, जेन भी है, बुद्धिस्ट भी है, और यह वो धर, अगर हम G20 की बात कर रहे हैं, हम विश्व में सब को अमंत्रित कर रहे हैं, तो पहले हम अपने घर को संभालें, जिसमें अगर धरम के नाम पर हम लोगों कोई किसी को गुमराने, किसी को आप पकड़ लीजिएगा, कोई सारे अपने रोजी रोटी कमाते हैं, कोई किसी को गुमराने करता है, मैं आपको एक कप चाय पिला देंगे, दोस्ती के नाते, भाई के नाते, आप मेरे घर आए हैं, और एक मैं उधारन दू, यहीं का केस चल रहा है, द्वार का नजफगर की तरफ, अगर एक आप अपनी कमाई से एक परिवार जो करोना में जिसका रोजगार चला गया, अगर आप पांच भाई मिलके एक रिक्षा वाले को एक रिक्षा खरी देते हो, और कहते हैं कि भाई आपनी रोजी रोटी चला, तो क्या, अगर आप में से एक हिंदू है, एक मुसल्मान है, एक इसाई है, चारों ने का चलो हम पांच भाई मिलके रोजी रोटी चलते हैं, लेकिन आप क्या कहेंगे, अगर वो इसाई बंद है तो आप कहेंगे, उसने धर्म परिवर्तन कर दिया, उस बंदे को रिक्षा दे के धर परिवर्तन कर दिया, तो यह हैं केसस, जो जूटे केसस लगाए जा रहे हैं, हमारे पादरियों पर, संस्थाओं पर, जो Mother Teresa ने अच्छे काम किये, बच्चों को, खोडियों को उठा उठा के, और उनी के घरों को, उनी के इंस्टिटूट को गेराव किया गया, कि यह जिसा, इस वेल नौन इंटरनाशनल फिगर, तो जब उनके उपर इल्जाम इतने बड़े लग सकते हैं, तो मुझे इसके बारे में कुछ नहीं कहना है, सिरफ गलत चीजों को, और गलत चीजे बहुत देर तक नहीं टिकती हैं, क्योंकि सच्चाई जो है, वही पनपेगी, ये थोड़े टाइम के लिए लोगों को उचाल सकते हैं, गलत रास्ते पे, लेकिन दर्ती अगटिकी है, तो सिरफ सत्य के उपर, सत्य मेव जयते, जब हम कह रहे हैं, क्योंकि मैं वक्किल हूँ, लेकिन मैं इंसानियत के धरम को मानती हूँ, यहां हमारे साथ, आज सिरफ क भारत महान, जो एक सोने की चिडिया है, हम उसी को बनाएं, तो हमारा भारत सुम्रत है, हमारे प्राइम निस्टर के साथ खड़ी हूँ, एक का नहीं, सब का विकासो, सब को जीने की उमीदे दो, सब को रोजगार दो, सब को पढ़ाओ, इस देश में शान्ती बाहाल करो, तो ये देश बहुत ही सुन्दर देश है, और इसमें पूरे विश्र में उसकी व्याख्या होनी है, ना कि गलत चीजों की.